दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं bank of India का atm pin kaise जनरेट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, atm pin kaise banaye, ये सारे प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, कुछ साल पहले जब atm card आता था तो उसके साथ ही आपका पिन आ जाता था, लेकिन कुछ फ्रॉड होने के कारण बैंक इस सिस्टम को चेंज कर दिया है। अब क्या है दोस्तों, atm card आपके घर आ जाएगा, लेकिन पिन आपको खुद एटीएम मशीन पे जाकर बनाना होगा। तो ये atm pin बनता कैसे है, ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको साथ में atm card और एक मोबाइल नंबर जो बैंक में लिंक हो उसके साथ आपको एटीएम मशीन के पास चले जाना है। तो सबसे पहले atm card ATM machine को लगाना है। कार्ड को मशीन में लगाकर कुछ समय छोड़ देना है। उसके बाद जैसे ही atm card मशीन में लगेगा कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ आप देख सकते हैं, प्लीज़ सेलेक्ट your language. तो आपको जिस भाषा में समझ में आता है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही इंग्लिश पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ दो ऑप्शन दिखेगा, इंटर पिन और फॉरगेट क्रिएट ग्रीन पिन। तो आपको क्या करना है, आपको forget create pin green pin पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन दिखेगा, जनरेट ओटीपी और वैलिडेट ओटीपी। तो अभी हमारा जनरेट नहीं हुआ है तो हम जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ओटीपी जनरेटेड सक्सेसफुली। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी गिरा होगा, उस ओटीपी को मोबाइल में देख लेंगे। अब atm card मशीन से बाहर निकाल लेना है और फिर से atm card को मशीन में लगा देना है। जैसे ही कार्ड लगाएंगे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। फिर से यहाँ आप देखेंगे कि प्लीज़ सिलेक्ट द लैंग्वेज, तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन दिखेगा, सेलेक्ट करना होगा forget credit pin green pin पे। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद दो ऑप्शन दिखेगा, जनरेट ओटीपी और वैलिडेट ओटीपी। तो यहाँ पे हम वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करने करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, इंटर योर ओटीपी वैल्यू। तो आपके मोबाइल में जो ओटीपी आया हुआ है वह ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, प्लीज़ इंटर न्यू पिन। तो यहाँ पे आप अपने मन से जो भी नया पिन नंबर डालना चाहते हैं वो यहाँ पे डाल देंगे। नया पिन डालने के बाद क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, please re enter your new pin. तो फिर से आपको उसी पिन को डाल देना है जो अभी-अभी आपने बनाया है। पिन डालने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, your pin is change successfully. अब आपका एटीएम पिन बन चुका है और अब आप कार्ड को निकाल लेंगे। कार्ड को फिर से मशीन में डालकर और पिन नंबर डालकर आप बैलेंस चेक कर सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं और ढेर सारा शॉपिंग भी कर सकते हैं। तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो? वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को ही प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।